हेलो फ्रेंड्स, आज एक FinancialPlanning की केस डिस्कस करेंगे या फिर एक सिनारियो आप लोगों के सामने डिस्कस करूंगा। मेरा क्या थॉट प्रोसेस है उस पर यह भी डिस्कस करूंगा। बट I think मुझे ऐसा लगता है कि ये जो सिनारियोज है ना, ये आपकी लाइफ में भी बहुत बार आएंगे and that's why it will help you in your FinancialPlanning process. ऐसा मुझे बहुत ज़्यादा uh, मतलब uh, मतलब बहुत अंदर से मतलब जो आवाज़ आती है ना, ऐसा लग रहा है। So that's why I feel that कि ये केस जो है FinancialPlanning की केस जो है, इसको आपने भी सोचना चाहिए इस पे। और आपका इस पे, आपकी इस पे क्या राय है ये भी कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, ज़रूर लिखिएगा। सो एक केस ऐसी है कि एक इन्वेस्टर है, Portfolio बड़ा है, अराउंड 3.5 Crore रुपीस का Portfolio है, अराउंड 53-54 ईयर की एज है उनकी, 57-58 में वो रिटायर होना चाहते हैं, अभी गल्फ में काम कर रहे हैं। Portfolio की size is close to around 3.5 crore rupees और इसमें उनको अपना रिटायरमेंट का गोल भी अचीव करना है, प्लस उनको अपनी दो बेटियां हैं, उनको दो, दोनों बेटियों का वेडिंग के, के लिए भी पैसे चाहिए, then जो छोटी बेटी है उसका पोस्ट ग्रेजुएशन भी उनको करना है। और जैसे हम हमेशा डिस्कस करते हैं कि एक मेडिकल फंड होना चाहिए, एक इमरजेंसी फंड होना चाहिए, वो भी उनको एलोकेट वैसे उस हिसाब से करना चाहिए। तो अगर वैसे गोल्स जो है आ, मतलब वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में रहते हैं, सो that's why शादी के लिए जो एक्सपेंडिचर उन्होंने प्लान किया है वो थर्टी थर्टी लैक्स रुपीस का है। रिटायरमेंट के लिए आ, से सपोज अराउंड दस एक लाख रुपए साल का अगर उनको उनके पास मिलेगा उनको, so I think that would be more than enough. तो उस हिसाब से they want to मतलब बिल्ड अ Portfolio. तो ये सब सही, मतलब जो जितना अमाउंट था, जो 3-4 लाख रुपए पर मंथ की सेविंग है because gulf में काम कर रहे हैं, तो वो सारे गोल्स आराम से फुलफिल हो रहे थे, मतलब सारे गोल्स, मतलब वो एलोकेशंस हो गए। तो केस क्या है अल्टीमेटली? तो केस ये है कि अब ये प्रॉब्लम हो गया है कि उनको एक बहुत बड़े बिल्डर से, नेशनल लेवल पे बड़े बिल्डर से एक कॉल आता है, बिल्डर मतलब एक प्रोजेक्ट आता है और रिवर फेसिंग प्रोजेक्ट है और 2.5 करोड़ का वो फ्लैट वहां पे है। अब वो उनको लेना है and this is the problem. Now this is the problem. तो आ, अब मजेदार बात यह है कि उनका मुझे कॉल आता है, उनका कॉल आता है, परिमल ऑलमोस्ट फाइनल हो चुका है, मतलब डिस्कशन इसी बात पे स्टार्ट होता है, अरे मुझे फ्लैट लेना है, ऑलमोस्ट फाइनल हो गया है, बस अब उसका पेमेंट कहाँ से करना है ये जरा बता दो कि मुझे। आ, तो यहां से डिस्कशन, मतलब these are so these are all behavioural biases मैं बोल सकता हूं कि आपको दो तरीके से ये हो सकता है कि एक तो वो मुझसे सुनना चाहते हैं कि हाँ भाई मैं ये फ्लैट ले सकता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, या फिर दूसरा कहीं ना कहीं अंदर एक हिचक हो सकती है कि क्या मैंने वो फ्लैट लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, तो क्या सही आंसर है। तो फिर again so they came to me and situation ऐसी क्रिएट की गई थी from the sales person of that Real estate company कि बस थोड़े फ्लैट बचे हैं, फिर देख लेना मिलेंगे नहीं, और ये बहुत ही अच्छी प्राइस दे रहे हैं हम, and this is all about pre launch है। 2027 में पोजीशन मिलेगा ऐसा उनका कहना है, बट रेरा की जो डेडलाइन है वो 2029 की है, 2029। तो ये सिनेरियो समझो, बहुत ही मतलब वहाँ एक ऐसा स्केरसिटी क्रिएट किया गया है from the real estate team कि आपको तो मिलेगा ही नहीं, फिर आपको तो फ्लैट मिलेगा ही नहीं, अच्छा फ्लैट जो चाहिए वो मिलेगा नहीं आपको, तो फिर कैसे करोगे? और तो फिर मतलब हो गया। और वो बोले सर दो दिन में अगर आप पेमेंट कर दोगे, इनिशियल दो लाख रुपए पे कर दोगे तो हम आपका फ्लैट ब्लॉक कर देंगे। अभी तक वो साइट पे नहीं गए, कहाँ पे वो सिचुएशन है कुछ भी नहीं, मतलब they have not gone to that place. He is in Gulf and he wants to buy the property here and वो वो पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं। और जब अगस्त अगस्त महीने में वो नॉर्मली आते हैं इंडिया में, so at that point of time they want to go and see that, और तब तक ये उनको बुक करके पेमेंट शुरू कर देने हैं। सो uh, so मैंने बोला सर uh, पहली बात तो कि ये एक स्केरसिटी क्रिएट करना, this is a skill, this is a sales skill. I think I would like to invest in that company stock rather than that company's project, believe me, क्योंकि ये सेल्स स्किल है और वो बहुत बढ़िया तरीके से सेल कर रहे हैं, तो I think that is good for the company, don't know for the investor. दूसरी बात, अगर नई प्रॉपर्टी में आप जा रहे हो, वो बोल रहे हैं 2027 में बट मिलेगी 2029 में, आपके सारे फाइनेंशियल कैलकुलेशंस बिगड़ जाएँगे वहाँ पे। अब अगर ढाई करोड़ रुपए पे करना है तो उनको अभी जैसे फाइनेंशियल प्लान बनाया था उसमें तीन लाख रुपए की एसआईपी जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ रिटायरमेंट के लिए लगानी थी, till the time he he retires, मतलब that is in next three to four years. अब वो चाहते हैं कि मैं ये एसआईपी बंद कर देता हूँ और यहाँ से वो ट्रांसफर, मतलब ये जो पैसा मुझे सेव करना है एसआईपी मैं रिटायरमेंट फंड के लिए कर रहा हूँ, that I will start paying towards the property. So अब हो गया ना कॉम्प्रोमाइजेस शुरू यहाँ पे। अब उन्होंने बोला एक चीज अच्छी थी वैसे कि नहीं नहीं बेटियों का जो पैसा हमने इन्वेस्ट करना है उसको हम हाथ नहीं लगाएँगे, बट जो मेरा रिटायरमेंट का है उसका हम क्या उधर डाइवर्ट नहीं कर सकते क्या? And he is working in Gulf, तो उनके कुछ Real Estate प्रॉपर्टीज में ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट्स है, पनवेल में कुछ है, पुणे में कुछ है, या फिर आउटस्कर्ट्स में कोल्हापुर वगैरह में कुछ है। तो उनको मतलब ही ऑब्वियसली एक प्रॉपर्टी फैन थे वो, तो मैंने उनको बोला कि ठीक है आपको प्रॉपर्टी में लेना है, हाँ आपको जाके रहना है। पहले वो डाइसी दे, नहीं नहीं मुझे पता नहीं मैं जाके रहूँगा नहीं रहूँगा वो प्रॉपर्टी में, बट बाद में जैसे जैसे मेरा थॉट क्लियर होता गया तो उनका थॉट नहीं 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 अब तो मैं जाऊँगा वहीं जाके रहूँगा, जो नहीं लूँगा वो प्रॉपर्टी रिवर फेसिंग। तो फिर मैंने बोला अच्छा वो रहना है अपने को, हाँ पहले डाइसी थे बट बाद में बोले हाँ हाँ मुझे जाके रहना है, ओके ठीक है। आ, सो अब मैंने बोला सर फिर अगर रहना ही है वहाँ पे तो अपनी जो दूसरी प्रॉपर्टीज है वो सेल करते हैं और उसके बाद हम वो प्रॉपर्टी बाय कर लेंगे। तो बोले नहीं बट मेरे हाथ से निकल जाएगी, जैसा चाहिए वैसा फ्लैट नहीं मिलेगा, तो तो ये अनदर स्केरसिटी क्रिएट की गई। आप कभी भी एक नए प्रोजेक्ट में जाओ, वहाँ पे जब जाके आप पूछोगे थोड़ी मार्केटिंग हो गई है उस प्रोजेक्ट की, उनको पूछोगे ना वो बोलेंगे 10-20% ही फ्लैट्स बचे हैं, बाकी सब बुकिंग हो गई। और फिर आपको आपने बोला नहीं मुझे ये 10-20 में से तो पसंद नहीं आ रहा है, मुझे ये पसंद आ रहा है, अगर मिल सकता है क्या, ठीक है सर हम देखते हैं, किसी का बुकिंग कैंसिल हो गया तो we will let you know. और एग्जैक्टली 5 10 15 20 दिन बाद वो कोई ना कोई बुकिंग कैंसिल हो जाता है, बोलते हैं सर आप वो मिल रहा है, बट अगर आपने एक दो दिन में बुक कर लिया तो हम आपको वो एलोकेट कर देंगे। So these are all sales tactics. तो मैंने उनको बोला सर ये आर्टिफिशियल स्केरसिटी है, so don't worry about that, you will get what you want, but we need to be clear about that. तो मुझे ऐसा लगता है कि पहले आपने आपके Real Estate जो एक्स्ट्रा Real Estate परचेस करके रखे हैं वो सेल करके फिर यहां पे वो बाय करना चाहिए। अब यहां पे आंसर आता है नहीं बट वहां पे मुझे जैसे चाहिए वैसे प्राइस मिल नहीं रही है। So this is another reality check कि आप बाय करने के लिए जो प्राइस वो बिल्डर चाहता है उसको पे करने के लिए रेडी हो, बट आपकी प्रॉपर्टी जो आप सेल करना चाहते हो वैसे जैसा आपको चाहिए वैसे मिल नहीं रही है, मतलब कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ तो मिसमैच नजर आ रहा है। और उस चक्कर में आप और एक Real Estate प्रॉपर्टी बाय करने के लिए जा रहे हो। सो आप पूरा का पूरा सारी चीजें आप कॉम्प्रोमाइज कर रहे हो। Believe me, when you will retire at that point of time, एक फाइनेंशियल एसेट, एक बड़ा फाइनेंशियल एसेट आपके साथ होना ये बहुत ज्यादा जरूरी है। That will give you a lot of comfort. अगर हमने बोला है कि रिटायरमेंट के समय या फिर आज अगर रिटायर होते हैं तो 10 लाख रुपए का खर्चा है, 4 साल बाद वो अगर रिटायर हो रहे हैं तो दैट खर्चा would be around 13 to 14 lakhs rupees a year. तो उस केस में अराउंड 60 से 70 लाख रुपए तो उनके fix income securities, debt funds वगैरह में होने चाहिए, जहां से सिस्टमैटिक विड्रॉल आना चाहिए और मंथली एक्सपेंडिचर जाना चाहिए उनका। तो ये फैक्टर होना चाहिए वहां पे। सो बट पूरा का पूरा कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा इसके चक्कर में, because we do he doesn't have any surplus asset. और उस केस में जो सरप्लस एसेट मतलब एस I Ps के थ्रू जो हम क्रिएट करने जा रहे थे उसको उसको कॉम्प्रोमाइज करना शुरू हो गया। So I think this is really bad. Plus apart from that एक स्टॉक का Portfolio भी है उनके पास, पुराना है, which he do not want to sell. और अगर हम पॉइंट टू पॉइंट कंपेयर करते हैं जो म्यूचुअल फंड का Portfolio बिल्ड हुआ है vis vis the stock portfolio, तो वहां पे स्टॉक के Portfolio में अच्छा खासा अंडर परफॉर्मेंस अवेलेबल है, but still that he is not changing that portfolio to a mutual fund portfolio, क्योंकि एक माइंड में ऐसा एक थॉट किसी ने बिठा दिया है कि स्टॉक्स में ज्यादा रिटर्न्स आते हैं और म्यूचुअल फंड्स में रिटर्न्स कम आते हैं। So that is another problem. So यहां आपको बस एक सिंपल थॉट प्रोसेस डेवलप करना है, एक एक चीज समझनी है, क्या वो फंड मैनेजर का विजडम या फिर मेरा विजडम, दोनों में से किसका विजडम ज्यादा है, और ये इस पे प्रूव होना चाहिए, आपके Portfolio के परफॉर्मेंस पे प्रूव होना चाहिए। If you are, बहुत सारे लोग बोलेंगे नहीं सर मेरा stock portfolio mutual fund portfolio से अच्छा कर रहा है, then in that particular case you should continue with your stock portfolio. But अगर mutual fund portfolio stock portfolio से अच्छा कर रहा है तो then stock से मूवमेंट्स म्यूचुअल फंड्स में होना बहुत ज्यादा जरूरी है। सो, I think बहुत सिंपल अप्रोच लेके, FinancialPlanning का अप्रोच लेके, without compromising your financial goals, without compromising your financial assets allocation to your financial goals, अगर आप आपके वांट्स को कंप्लीट कर सकते हो तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। But by compromising your financial goals, जो उसके लिए जो फाइनेंशियल एसेट्स बिल्ड किए हैं उसको कॉम्प्रोमाइज करके अगर आप ये सारी चीजें करोगे तो कहीं ना कहीं it will backfire in the future, और जो एक कंफर्टेबल रिटायरमेंट लाइफ लेनी है वो कॉम्प्रोमाइज हो सकती है। Again in this particular case what should be the approach? Selling existing real estate assets which he is not consuming, they are not giving better returns, they are, the rental yields are also lower. वो सेल करके अगर कंजम्पशन वाला एसेट आप ले सकते हो तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट जो एसेट्स परफॉर्म कर रहे हैं जिसमें लिक्विडिटी भी अवेलेबल है फॉर रिस्पेक्टिव फाइनेंशियल गोल्स, उसको कॉम्प्रोमाइज करके अगर हम लॉक इन में डाल देंगे तो I think कहीं ना कहीं ये इंपल्सिवनेस जो है ना वो लॉन्ग टर्म में बहुत ज्यादा अफेक्ट कर सकता है। आशा करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपका कोई Portfolio रिलेटेड क्वेरी है या फिर आपको आपके पोर्टफोलियोज को रिव्यू करना है या फिर कंप्लीट FinancialPlanning करनी है तो आप हमारे रिलेशनशिप सेल से कांटेक्ट कर सकते हो। आ, वहां पे कौन सा एडवाइजरी सेशन आपके लिए सूटेबल है वो बता देंगे, या फिर आप आपके Portfolio का एक जिस्ट अगर आप हमें मेल करते हो parimal@investyadnya.in या फिर contact@investyadnya.in या फिर gaurav@investyadnya.in, तो we will go through it. Do not send the complete portfolios, we just want the overall allocation. तो then relationships team will let you know कि आपने कौन से एडवाइजरी प्लान के लिए जाना चाहिए। If you need further assistance in execution, continuous wealth management support, those services are also available. आशा करूंगा आप जरूर हमारे रिलेशनशिप सेल से कांटेक्ट करोगे। कॉन्टैक्ट डिटेल्स नीचे आपको अवेलेबल नजर आ रही होंगी, वहां पे आप कॉल कर सकते हो या फिर हमें ईमेल भी लिख सकते हो। सो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए दोस्तों। जय हिंद।